Hi friends, welcome back to Sarda's kitchen. आज हम त्यौहार स्पेशल BarfiChocoCoco बनाएंगे, जो कि खाने में बहुत ही लाजवाब है। इसके लिए मैं इंग्रेडिएंट ले रही हूँ गीला नारियल 200 ग्राम, डार्क या मिल्क कंपाउंड या फिर चोको चिप 50 ग्राम, मिल्क 2 कप, बटर या घी 2 टेबलस्पून, cocopowder 1.5 टेबलस्पून, शुगर 3 tablespoon, milk powder 1 tablespoon, almond garnishing के लिए। सबसे पहले हम नारियल को टुकड़ों में काट कर उसे मिक्सी से पीस लेंगे। अब हम एक पैन गैस पे गरम करने रखेंगे, उसमें हम 1 टेबलस्पून घी ऐड कर देंगे। घी मेल्ट होने के बाद हम इसमें जो पिसा हुआ नारियल है वो ऐड कर देंगे। नारियल को हमें तब तक सेकना है जब तक इसका कच्चापन ख़त्म न हो जाए। इसके बाद हम इसमें 1.5 कप दूध ऐड करेंगे। मिल्क आधा सोखने के बाद हम इसमें 1 टेबलस्पून मिल्क पाउडर ऐड करेंगे, जो कि ऑप्शनल है। मिल्क पाउडर से ये बर्फ़ी ज़्यादा मुलायम बनेगी। हम इसे धीमी आंच पे पकने देंगे। तब तक हम दूसरे गैस पे ड्रिंकिंग chocolate बनाएंगे। उसके लिए हाफ कप मिल्क गैस पे गरम करने रखेंगे। मिल्क बॉईल होने के बाद हम इसमें 50 ग्राम चोको चिप ऐड कर देंगे। आप डार्क या मिल्क कंपाउंड भी ऐड कर सकते हैं और मिक्स कर लेंगे। ये मेल्ट होने के बाद हम इसमें 1.5 टेबलस्पून cocopowder डाल देंगे। इससे ये बर्फ़ी में chocolate का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और अगर इसमें गुठली बन रही हो तो हम इसमें थोड़ा मिल्क ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें 1 टेबलस्पून बटर डाल देंगे। आप घी भी डाल सकते हैं। अब हम दूसरी गैस पे नारियल चेक करेंगे। इसमें दूध पूरा एब्जॉर्ब हो गया है। अब हम इसमें ड्रिंकिंग chocolate ऐड करेंगे। अब इसे मिक्स करके हम इसमें 3 टेबलस्पून शुगर ऐड कर देंगे। अब हम इसे और 5 मिनट गाढ़ा होने तक पकाएंगे और फिर गैस बंद कर देंगे। ये ठंडा होने तक हम एक प्लेट लेके उसे घी से ग्रीजिंग कर लेंगे और फिर हम इसमें ये बर्फ़ी डाल देंगे, उसे स्प्रेड कर देंगे और ऊपर से आलमंड के टुकड़े गार्निशिंग कर देंगे। आपकी बर्फ़ी रेडी है। इसे हम dessert की तरह बाउल में सर्व कर सकते हैं या फिर फ्रिज में रख के सेट करके स्लाइसेस बनाकर भी सर्व कर सकते हैं। ये लाजवाब बर्फ़ी बनाइए, खाइए, लाइक शेयर Subscribe कीजिए। धन्यवाद।